महराज दितरास्ट ने भगवान वेद व्याजी महराज से पूछा कि महराज मेरे सो पुत्र मेरे सामने मारे गए बड़ा अशर्रे है मुझे अपने पिछले सो जन्मों का स्मर्ण है कि मैंने एक भी पाप उनमें नहीं किया फिर मेरे सो सो बेटे क्यों मेरे सामने मारे गए व्याजी बोले अरे मुर्क बस तू तो स्रिष्टी जब से बनी है तब से जन्म नेरा है ना जाने कब क्या किया तूने तरतरास्ट बोले तो महराज बताओ उनके अंदर का अंदेरा दूर हो चुका था व्याज जी ने बताया कि सो जर्मों से पुर्व तु भरत वरश का एक बड़ा ही परतापी और धार्मिक राजा था तब रामेश्वरम को जाते होई मांस रोवर के हंसों ने तेरे बाग में अपने परिवार के साथ बसेरा किया एक हंस की हंसनी गरवती थी वे तुमारे पास आया और तुम से निवेदन किया मैं अपनी गरवती पत्नी को बाग में छोड़े जा रहा हूँ और वे हंस रामेश्वरम चला गया इदर उस हंसनी ने सौब बच्चों को चरम दिया तुमने उन्हें चुगने के लिए मोती दिया पर एक दिन तुमारे रसोईये ने एक हंस के बच्चों को पका कर तुझे खिला दिया तुमें वे बड़ा स्वादिष्ट लगा और तुमने बिना विचार किये उसे अग्या दी कि इसी प्रकार का मास नित्ते पकाया जाए अब देखो जीब इंद्रिये ने बल पकड़ा तुमने यह भी नहीं पूछा कि यह क्या है कहां से प्राप्त होता है तुम मों में अंदे हो गए और रोज उसी मास के इच्छा करने लगे और इस प्रकार उस हंसिनी के मोती चुगने वाले सो के सो बच्चों को थुम खा गए अब वैं हंसिनी अकेली रह गई हंस रामेश्परम यात्रा से वापिस आया तो हंसिनी से पूछा कि यह क्या और कैसे हुआ उसने कहा कि राजा से ही पूछो हंस ने राजा से कहा कि तुमने मेरे सो बच्चों का मास खा लिया राजा ने रसवयों को बुला कर पूछा उसने कहा कि महराज यह तो आपकी ही अग्या थी कि इसी प्रकार का भोजन नित्ते बनाया करो राजा धर्मात्मा था परंतु इस भेंकर पाप से बड़ा घबरा गया तब हंस हंसिवी ने कहा कि तुने अंदे होकर ये काम किया तु अंदा हो जाएगा और तेरे सामने ही तेरे सो सो पुत्र मरेंगे ऐसा कहकर उन्होंने प्राण त्याग दिये व्याज जी बोले हे राजन सो जनम तक तु राजा और वेरानी एक साथ नहीं होए अब तुम दोनों इस जनम में राजा और महरानी बने हो तो ये घटना घटित हुई और उस जनम के उस करम का फल तुमें भोगना पड़ा दोस्तो जन्दगी में खुद से किया गया या किये जाने वाला कोई भी काम हमारा करम होता है और करम दो प्रकार के ही होते हैं या तो अच्छे करम या फिर बुरे करम और ये हमारे करम ही होते हैं जो हमारे आने वाला कल बनाते हैं इनसान का भविश्य इनसान के किये जाने वाले करमों पर निर्धारित होता है यदि करम अच्छे होंगे तो उसका फल भी अच्छा ही मिलेगा और यदि करम बुरे होंगे तो उसका फल भी बुरा ही होगा दोस्तो इस कानी से मैं आपको यह समझाना चाहता हूं कहते हैं बगवान के गर देर है अंदेर नहीं आज रही तो कल हर इनसान को अपने करमों का फल भोगना ही पड़ता है जो किया है वो एक बार उसके साथ भी होगा यानि जैसा करोगे वैसा ही भरोगे जो इनसान किसी दूसरे के साथ बुरा करता है उसकी जिन्दगी में वे बुराई लौट कर अवश्य आती है ठीक इसी प्रकार जो इंसान किसी दूसरे के साथ अच्छा करता है उसकी जिन्दगी में वे अच्छाई भी लौट कर जरूर आती है खेर दोस्तों मुझे लगता है कि आप इस कानी का सार समझ चुके होगे अगर समझे हो तो कमेंट के माद्यम से अपने महतपूर मुल्लेवान कमेंट में जुरूर लिखके बताईएगा धन्यवाद